और धीरे धीरे जो है बहुत तेज़ी से इंडिया आप कह सकते हैं आगे बढ़ रहा है। और मैं धीरे धीरे क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ऐसी चीज़ें झटके से नहीं हो सकती, ये सदियों से काम चल रहा है, अब जाके आपको रिजल्ट्स नज़र आ रहे हैं।
हम्म बहुत।
स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम World Affairs वाले प्रशांत सर की वीडियो देखने जा रहे हैं और जो ISRO और DRDO ने मिलके जो reusable launch vehicle test किया और जो सक्सेसफुल हुआ उसके बारे में आज बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का mix reaction.
Hello and I welcome you all World Affairs. मैं हूं प्रशांत धवन।
हेलो।
Now ISRO, DRDO और इंडियन एयरफोर्स, ये तीनों जब इकट्ठा कुछ करने में लग जाएं तो डेफिनेटली आप मान के चलीजिए रिजल्ट्स बहुत ज़्यादा एपिक होने वाले हैं।
हम्म
और यहाँ पे आप देख पाओगे ISRO की tweet, India achieved it.
हाँ।
Now ISRO इस टाइप की ट्वीट्स करता है जब सच में कुछ हमने स्पेशल अकॉम्प्लिश किया है। और हाल ही में हमने एक reusable launch vehicle की लैंडिंग को टेस्ट किया है।
हाँ।
ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भारत के भविष्य के लिए। ये जो फोटो आपके सामने है ना और जो वीडियोस रिलीज करी है ISRO ने, ये सब भविष्य में इंडिया को बिलियंस ऑफ डॉलर्स बचाने में हेल्प कर सकती है। और अगेन अगर हम इस टेक्नोलॉजी को डेवलप नहीं करेंगे तो हम दुनिया में बहुत ज़्यादा पीछे रह जाएंगे।
नाइस।
तो we need to develop this very fast.
hmm
Now ISRO ने किस टाइप का टेस्ट किया है ये सब आपको बताऊंगा, मगर सबसे पहले ना ये समझ लो कि मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि दुनिया में हम पीछे रह जाएंगे अगर ये टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं हुई। ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, ध्यान दीजिए।
हाँ।
यहाँ पर ये वर्ड्स यूज किए जा रहे हैं, reusable launch vehicle. आज के समय इलॉन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स अगर दुनिया भर में स्पेस लॉन्च के मामले में लीड कर रही है तो उसका रीजन है रीयूजेबल रॉकेट्स। क्योंकि वैसे आप अगर देखो नॉर्मली जब हम रॉकेट्स को लॉन्च करते हैं ना तो उसका बहुत ही सिंपल प्रोसेस होता है।
हाँ।
जो नीचे का पार्ट होता है, जो बूस्टर्स होते हैं रॉकेट के, ये एक हाइट पे आके बेकार हो जाते हैं।
हाँ।
लिटरली ये वापस धरती पे गिर जाते हैं, किसी ओशन में जाकर गिर जाते हैं।
हम्म अलग हो जाता है।
चाइना के रॉकेट हुए तो किसी गांव पे गिर सकते हैं। और फिर जो ऊपर का पार्ट है इसके अंदर आपके एस्ट्रोनॉट्स या फिर सैटेलाइट्स जो भी आपको अंतरिक्ष में पहुंचाना है वो होंगे।
<laughs> हाँ।
तो बेसिकली आप रॉकेट का एक बहुत बड़ा हिस्सा, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 80% हिस्सा वेस्ट कर रहे हो। ऊपर यही बस काम आएगा, ये वापस धरती में गिर जाएगा। नाउ स्पेसएक्स ने यही सब देखा और स्पेसएक्स ने क्या किया, रीयूजेबल रॉकेट बनाए जिसे आप बार-बार यूज कर सकते हो।
सिर्फ लॉन्च करने के लिए यूज।
ये आपके सामने एक एग्जाम्पल है स्पेसएक्स के रीयूजेबल रॉकेट का।
वाओ।
नाउ ये जो रॉकेट है इसके टॉप में एक सैटेलाइट थी, ये अंतरिक्ष में गया, सैटेलाइट पहुंचा दी। अब उसके बाद ना आराम से ये पूरा रॉकेट धरती पर लैंडिंग कर रहा है।
ओह वाओ।
तो आप आपके सामने ही है। स्पेसएक्स को अब क्या करना है कि वापस इस रॉकेट में फ्यूल भरना है और ये बॉडी फिर से तैयार हो जाएगी दूसरे, तीसरे, चौथे लॉन्च के लिए।
<laughs>
आप बहुत सा पैसा इस तरीके से बचा सकते हैं।
जबरदस्त है ये।
और अगर आप सोच रहे हैं कि ये तो एक बहुत ही बेसिक आइडिया होना चाहिए, कॉमन सेंस वाला, बाकी देश क्यों नहीं करते, इसलिए नहीं करते क्योंकि सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट प्रोसेस होता है लैंडिंग का।
हाँ। <laughs> टेक्नोलॉजी।
अगर लैंडिंग फेल कर गई ना तो सारा प्रोसेस, सारी मेहनत सब बेकार जाएगी, उल्टा एक्स्ट्रा खर्चा आपका हो जाएगा।
हाँ।
और स्पेस एक्स ने कई बार फेलियर सहा भी है।
क्लीन अप में।
फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे, ये बड़ी एक फेमस वीडियो है, स्पेस एक्स की लैंडिंग फेल कर गई थी और इस तरीके से यहाँ पे आप देखोगे रॉकेट डिस्ट्रॉय हो जाएगा।
ओह!
अभी सारा खेल यहाँ पर लैंडिंग का है, ठीक है। देखो रॉकेट धरती पे आप ले आओगे मगर उसको लैंड कैसे करोगे, अगर आपने सीख लिया तो आप बिलियंस बचा पाओगे।
ओह वाओ!
और हाँ, यूएसए ने प्राइमरली स्पेसएक्स ने बिलियंस कमाए हैं, नासा के बहुत सारे पैसे बचाए भी हैं इस टेक्नोलॉजी से।
वाह! हुँ।
और अगर आप जानना चाहते हैं कि यूएसए ने कितने पैसे, कितने डॉलर्स बचा लिए इस टेक्नोलॉजी से, तो डेटा आपके सामने है। एक टाइम पर स्पेसएक्स लॉन्च करता था एक सैटेलाइट, एक अंतरिक्ष में कुछ अगर लॉन्च करना है यूजुअली एक सर्टन वेट का, तो स्पेसएक्स चार्ज करता था अराउंड हंड्रेड मिलियन डॉलर्स, ठीक है।
हुँ। ओह!
ये प्राइस आधा हो गया around fifty million dollars because of reusable rocket technology.
वाह! क्या बात है!
और नासा ने एक बार जब इस टेक्नोलॉजी को अप्रूव कर दिया कि हाँ ठीक है, हमारा जो भी सामान आपको अंतरिक्ष में पहुंचाना है आप रीयूजेबल रॉकेट से पहुंचा सकते हैं, तो उसकी वजह से नासा ने भी 2021 में ही, सिर्फ एक साल की बात कर रहा हूं, 500 मिलियन डॉलर बचा लिए।
1 साल में
नासा का बजट ऑलरेडी बहुत बड़ा होता है, उसके ऊपर आप अगर 500 मिलियन डॉलर पर साल बचा रहे हैं, it is a huge victory.
वाह!
और अगेन ये डेटा 2021 का है, तो 2022-23 में आप मान के चल लीजिए जो ये सेविंग्स है ये बढ़ने ही वाली है। और इसलिए दुनिया में बहुत सारे बड़े देश रीयूजेबल रॉकेट को मास्टर करने की कोशिश कर रहे हैं, इस टेक्निक को खुद कैसे यूज करें ये समझने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे चाइना हो चाहे रशिया हो।
हुँ, हुँ।
चाइना में रिपोर्ट्स आई हैं कि काफ़ी बार इन्होंने सीक्रेटिव रीयूजेबल स्पेसक्राफ्ट को टेस्ट किया है। हालांकि मैंने ऑनलाइन कई रिपोर्ट्स ये भी पढ़ी है कि यूजुअली ये टेस्ट चाइना के फेल हो जाते हैं, तो चाइना इस फील्ड में अभी थोड़ा सा पीछे है।
फेल हो गया। हुँ। <chuckles>
रशिया ने अभी तक कुछ टेस्ट किया नहीं है, मगर 2020 में इन्होंने बड़ी अनाउंसमेंट करी थी कि 2026 तक ये सिर्फ रीयूजेबल रॉकेट इस्तेमाल करेंगे। इनका रीयूजेबल रॉकेट ऑलमोस्ट आप कह लीजिए कॉपी लगती है स्पेस एक्स के रॉकेट की।
वाह!
यहाँ पे आप देख पाओगे completely same design, same everything.
हुँ, हुँ।
हालांकि मुझे लगता नहीं है कि रशिया 2026 का जो ये टारगेट है इसको रीच कर पाएगा, क्योंकि यूक्रेन वॉर की वजह से इनका बहुत ज़्यादा खर्चा हुआ है, काफ़ी लॉसेज हुए हैं।
अब नहीं होगा। हुँ।
तो मोस्ट प्रॉब्ली इनका रीयूजेबल वाला जो सपना है ये 2027-28 तक थोड़ा सा आगे खिसक जाएगा। नाउ फिर हम आते हैं इंडिया पर।
इंडिया है ना। <chuckles> हुँ।
हम लोग देखो एक यूनिक टाइप का एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। हमारा जो डिज़ाइन है ना रीयूजेबल सिस्टम का, रीयूजेबल रॉकेट का, ये थोड़ा सा यूनिक है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये है आर एल वी, जो ये टी डी है इसका मतलब टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट है, ये इग्नोर कर दो।
हुँ।
मेन आर एल वी इसको हम कहते हैं रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल। अब आप कहोगे ये थोड़ा सा देखने में ना स्पेस शटल जैसा लग रहा है।
<chuckles>
नासा एक टाइम पर स्पेस शटल लॉन्च करता था इस तरीके से, तो वो इसमें तो बूस्टर होते थे, ये हंड्रेड परसेंट रीयूजेबल तो होता नहीं था।
हुँ।
यहाँ पे क्या होता था कि नासा दो जो ये बूस्टर्स हैं ना ये साथ में लगा के लॉन्च करता था ये शटल, और उसके बाद वापस धरती पर सिर्फ ये शटल लौटता था, जो ये बूस्टर्स हैं धरती पे गिर जाते थे और ये क्रैश हो जाते थे।
हम्म।
मगर भारत का केस डिफरेंट है, हमारा शटल थोड़ा बहुत ये सिमिलर है डिज़ाइन में, मगर जो थ्रस्ट मिलेगा ना ये थोड़ा सा अलग होगा। हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर कि व्हीकल को इस तरीके से लॉन्च करेंगे टू स्टेज फॉर्मूला से। जी हाँ, टू स्टेज होगा यहाँ पर, ठीक है। कोई सैटेलाइट है, लॉन्च करनी है, सैटेलाइट जाएगी जी इसके अंदर, ठीक है, और ये यहाँ पर देगा थ्रस्ट।
हम्म।
अब ये दोनों जो है ये एक सर्टन हाइट पे, मान लीजिए हाइपोथेटिकली स्पीकिंग 200 किलोमीटर ऊपर जाते हैं धरती के सरफेस से, उसके बाद ये पार्ट अलग हो जाएगा, मगर धरती पे आके क्रैश नहीं करेगा।
वाह।
ये पार्ट आराम से जिस तरीके से स्पेस एक्स का रॉकेट खड़ा हो जाता है धरती पे आके, वैसे ही ये सेफ लैंडिंग करेगा।
लैंडिंग करेगा।
उसके बाद जो ये ऊपर वाला पार्ट है ना, इससे सैटेलाइट निकलेगी और ये भी वापस धरती पे लैंडिंग करेगा। नाउ ये वाली जो लैंडिंग है ये थोड़ी सी ट्रिकी रहने वाली है।
ओ।
और अभी रिसेंटली ना इंडियन एयरफोर्स के साथ ये वाला जो कंपोनेंट है ऊपर का, इसकी हमने एक लैंडिंग करी है। अब यहाँ पे आप लोग देख पाओगे इंडियन एयरफोर्स की ट्वीट है और यहाँ पर लिखा हुआ है कि इंडियन एयरफोर्स की टीम ने ना पहले तो जो ये ISRO का लॉन्च व्हीकल है ये काफ़ी हाइट पे पहुंचा दिया इस तरीके से, यहाँ पे आप देख पाओगे, ठीक है। ये लॉन्च व्हीकल हमने काफ़ी ऊपर हाइट पे पहुंचा दिया। उसके बाद ना इस लॉन्च व्हीकल ने खुद एक लैंडिंग करी है धरती पर। इधर यहाँ पे आप देख पाओगे इसकी वीडियो, ये हेलीकॉप्टर ऊपर से इसने छोड़ दिया और उसके बाद जो ये लॉन्च व्हीकल है ये आराम से धरती पे आता है और उसके बाद ये आप नोटिस करोगे यहाँ पे ये, ये एक प्रॉपर लैंडिंग कर लेता है।
वाह।
ये जो प्रोसेस है ना, हम पचासियों बार उससे भी ज़्यादा बार रिपीट कर पाएंगे। ऑफ कोर्स यहाँ पे हम बस डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए हेलीकॉप्टर का यूज़ कर रहे हैं, जब इसका एक्चुअल यूज़ होगा तो नीचे इसका बूस्टर होगा, टू स्टेज प्रोसेस है, इसको लॉन्च किया जाएगा।
उस सैटेलाइट के साथ। हम्म।
मगर धरती पे हर बार ये जो पार्ट है, जो कंपोनेंट है, इस तरीके से सेफली वापस आएगा।
वाह।
और अगर आप सोच रहे हैं कि ये थोड़ा सा साइज़ में छोटा लग रहा है, छोटा इसलिए लग रहा है क्योंकि ये एक प्रोटोटाइप है, जो एक्चुअल, अ, बनाया जाएगा व्हीकल साइज़ में से थोड़ा सा बड़ा होगा।
हम्म।
मगर ISRO यहाँ पर एरोडायनामिक्स समझ रहा है, ये जान रहा है कि कौन सा डिज़ाइन काम करेगा, किस तरीके से इसमें हम और इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं।
हाँ।
लेकिन ये इंडिया ने भाई अब अपना एक्सपेरिमेंट किया है तो भाई बड़ी चीज बहुत बड़ी भाई अप्रिशिएट करना चाहिए बहुत ज्यादा।
बहुत बड़ी अचीवमेंट है यार, है मजा आ गया यार। हाँ।
और भाई ये है कि सबसे पहले ये जस्ट एक न्यूज नहीं, ये एक भाई सक्सेसफुल हो चुका है भाई।
हो चुका है बिल्कुल।
जब उसने लैंड किया है तो तभी आकर आगे न्यूज में आया है
नहीं देखा जाए ना, आप देखो ना, आप इन एक ISRO की आप हिस्ट्री पर भी चले जाए तो उन्होंने कितनी हार्ड वर्किंग की है।
किया भाई।
का खर्चा भी होता है।
तो जब गिरता है तो साफ ज़ाहिर है एक तो मलबा
मतलब कि पावर ही उसी के पास है जो इतना ज़्यादा मवाद नीचे से ऊपर लेकर जाता है।
जाता है, सही बात है। और
जिसके पास जितनी ज़्यादा पावर है भाई साहब उसके पास लागत भी तो ज़्यादा ही आ गई उसके ऊपर।
सही बात है, उसको हर दफ़ा बनाने में टाइम भी लगता है और खर्चा भी होता है साफ ज़ाहिर है। तो कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा, खर्चा ही बच जाएगा।
खुशी ये होती है कि जो एक मोनोपोली क्रिएट होती है ना, उसको काउंटर करने के लिए कोई ना कोई सामने आता है। और अगर हम देखें तो इंडिया जो है वो ऑलमोस्ट हर फील्ड में हमें आज के टाइम में नज़र आता है, स्पेशली डेवलपमेंट टेक्नोलॉजी।
हम्म।
तो मुझे ये चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं क्योंकि अगर देखा जाए तो स्पेसएक्स का जो एक बजट है और अगर हम ISRO का बजट, जो कि ISRO मतलब एक तरह से हम कहेंगे कि क्लेम कर रहा है कि लाइक अगर आने वाले टाइम में मज़ीद जैसे डेवलपमेंट होगी, प्रोग्रेस होगी, तो वो किस तरीके से जो कॉस्ट है, कॉस्ट कटिंग होगी, उससे कितना फ़ायदा होगा जो कस्टमर है, उनके जो क्लाइंट्स हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि काफ़ी एक टफ टाइम जो है वो स्पेसएक्स को देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। क्या ज़बरदस्त वीडियो थी प्रशांत सर की, और ISRO और DRDO के बारे में तो क्या कहे, वो तो पिछले कुछ सालों से ऐसे ज़बरदस्त सक्सेसफुल मिशंस करते आ रहा है और और एक भी ये reusable launch vehicle का भी इन्होंने सक्सेसफुली टेस्ट किया है और भी इसमें टेस्टिंग हो के जो नीचे का हिस्सा है वो भी अभी बाकी है, लेकिन ये जो अभी किया है वो तो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल लग रहा है। और इससे सिर्फ इंडिया का नहीं लेकिन और भी देशों का इससे फ़ायदा होगा, क्योंकि बड़े ऐसे इतने सारे देश हैं जिसके पास ऐसी टेक्नोलॉजीज नहीं है और हम इंडिया, यूएसए, चाइना या फिर रशिया के भरोसे रहते हैं कि अगर उनको कोई सैटेलाइट या ऐसा कुछ स्पेस में भेजना है तो उनसे वो नासा या फिर ISRO से कोलैबोरेशन करके वो अपनी सैटेलाइट्स भेजते हैं। और जो अगर वो इंडिया का ISRO यूज़ करता है तो उसको कॉस्ट भी बहुत ही कम हो जाती है, क्योंकि ISRO जिस तरीके से सैटेलाइट लॉन्च करता है कॉस्ट एफिशिएंटली, तो उन लोगों का भी फ़ायदा होगा ISRO को और इंडिया को भी इससे Profit मिलेगा। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।